नमस्कार, MNS NEWS LIVE में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। डेढ़ करोड़ की सोलर फैंसिंग गायब, साकोली वन विभाग की अनदेखी। अंतरवाई सरकार की ओर से विकास कराने हेतु विविध योजनाओं के लिए निधि उपलब्ध कराया जाता है। स्थानीय जनप्रतिनिधि भी इसके लिए प्रयास करते हैं, लेकिन योजनाओं का क्रियान्वयन करने वाली अधिकारियों की मानसिकता यदि विकास की नहीं हो तो अच्छी खासी योजनाओं का भी भंडाधार हो जाता है। भंडारा गोंदिया के पूर्व सांसद नाना पटोले द्वारा सन 2015-16 में केंद्र सरकार के अतिरिक्त 300 करोड़ रुपए की दावी करवी योजनाओं के नाम पर भंडारा के तहत साकोली और लाखांदूर वन परिक्षेत्र के लिए मंजूर किए गए हैं। साकोली वन परिक्षेत्र के पाथरी कंपार्टमेंट नंबर एक में करीबन तीन किलोमीटर क्षेत्र में सोलर फैंसिंग के लिए तकरीबन 77 लाख मंजूर किए गए हैं। इस काम का ठेका नागपुर के एक कदावर नेता के संस्था को दिया गया था। इस संस्था ने केवल 20 प्रतिशत काम करके पूरा निधि उठाया। आज की स्थिति में पाथरी के कंपार्टमेंट नंबर एक में सोलर फैंसिंग दिखाई नहीं दे रही है, न तार लगे हैं। वन विभाग की लाखों रुपए की सोलर फैंसिंग गायब है, लेकिन साकोली वन परिक्षेत्र अधिकारियों के साथ जिले के वरिष्ठ अधिकारी भी इस घटना से अनजान हैं। हमारा भंडारा ब्यूरो चीफ निशांत लांजेवार ने घटनास्थल पर जाकर जांच की तो सोलर फैंसिंग जमीन पर स्थिर नहीं दिखाई दी। देखिए निशांत लांजेवार की ग्राउंड रिपोर्ट।
सरकार की माध्यम से विविध योजना क्रियान्वित की जाती है ताकि हर गांव का सर्वांगीण विकास हो जाए और विकास करने के लिए काफ़ी मात्रा में निधि की भी उपलब्धता की जाती है, व्यवस्था की जाती है। हर जिले में जो जनप्रतिनिधि, चाहे वो विधायक हो चाहे सांसद हो, आप अपने क्षेत्र के विकास के लिए बड़ी मात्रा में राज्य सरकार से, केंद्र सरकार से निधि उपलब्ध करवा कर करवा के अपने क्षेत्र का सर्वांगीण विकास करने की सोच वो रखते हैं। सर्वांगीण विकास करने के उद्देश्य से ही उनकी उनका मतलब कार्यक्रम चलता रहता है। लेकिन सरकार की योजनाएं तो आती है, निधि तो आता है, लेकिन उस निधि का सदुपयोग करके सर्वांगीण विकास करने के लिए जो अधिकारी, तत्पर अधिकारी चाहिए, उस अधिकारियों के कमियों की वजह से, उनके विजन जो होता है, विजन की कमियों की वजह से कई ऐसी योजना है जो जन कल्याण योजना है वो क्रियान्वित होती नहीं या जन आदमी को, आम आदमी को उसका लाभ होता नहीं। भंडारा जिले की अगर बात किया जाए, भंडारा जिले के फॉरेस्ट विभाग जो ऐसा एक चर्चा में आया हुआ है, भंडारा जिले का साकोली वन विभाग ऐसा एक चर्चा में आया हुआ है कि इस वन विभाग के माध्यम से काफ़ी ऐसी योजना है, वो काफ़ी योजना है केवल कागजात पर तैयार है, रिकॉर्ड पर तैयार है, लेकिन हकीकत बिल्कुल अलग है। ज़मीनी लेवल पर कोई योजना क्रियान्वित नहीं की गई है। मैं बात कर रहा हूँ साकोली वन परिक्षेत्र क्षेत्र के पाथरी कंपार्टमेंट नंबर एक सौ पंचानवे की, कि यहाँ पर सोलर फेंसिंग या स्कीम की शुरुआत की गई थी, योजना क्रियान्वित की गई थी। करीबन करीबन तत्कालीन संसद ये योजना सन चौदह पंद्रह की है, पंद्रह सोलह की है। इस पंद्रह सोलह के वर्तमान में तत्कालीन सांसद नाना पटोले के माध्यम से केंद्र सरकार की ओर से अतिरिक्त निधि 30 करोड़ रुपए जिले के लिए आई गई है डावी कड़वी योजना के नाम से। और ये अतिरिक्त निधि जो 30 करोड़ में से डेढ़ करोड़ रुपए की सोलर फेंसिंग योजना भंडारा जिले के साकोली और लाखांदूर तहसील के लिए लाई गई, निधि मंजूर किया गया। साकोली तहसील की अगर बात करें तो साकोली तहसील के साकोली वन परिक्षेत्र क्षेत्र के अंदर पाथरी जो गांव है, पाथरी गांव के जो जंगल है, जंगल के सटे एक पाथरी गांव को जंगली जानवरों से सुरक्षा होनी चाहिए। यहाँ के किसान बड़ी मात्रा में गन्ने की खेती करती है, गन्ने की खेती को भी मतलब सुरक्षा होना चाहिए क्योंकि वहाँ जंगली सुअरों के माध्यम से ज़्यादा भारी नुकसान की जाती है, उसको सुरक्षा मिलना चाहिए। और ये विकास की योजना जो है, विकास की योजना क्रियान्वित होना चाहिए करके करीबन करीबन सतहत्तर लाख रुपए खर्चे की तीन किलोमीटर की यहाँ पर सोलर फेंसिंग स्कीम की भी शुरुआत की गई। चौदह पंद्रह का काम था। नागपुर के कद्दावार नेता के आ, संस्था को इसका कॉन्ट्रैक्ट दिया गया। आप आप देख रहे हैं कुछ संस्था के माध्यम से यहाँ पर सोलर फेंसिंग के लिए छोटे छोटे कॉलम तैयार किया गए। आप केवल देख रहे हैं यहाँ पर केवल अभी यहाँ ये ऐसी अवस्था पर है कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर छोटे छोटे कॉलम है, लेकिन कोई तो सोलर फेंसिंग की मतलब नहीं दिखा रही, ना तार दिख रहा है, ना कॉलम दिख रहा है, ना बैटरी दिख रही है। आप देख रहे हैं सीधे साधे ऐसी गड्ढे खुदाई की गई है, छोटे छोटे कॉलम की गई है तीन किलोमीटर तक के। ये पूरे जंगल को, ये जो पहाड़ी एरिया है, इस पहाड़ी को पूरे तीन किलोमीटर तक के ये राउंड करना था। तीन किलोमीटर की योजना है, सतहत्तर लाख रुपए इसके ऊपर खर्चा करना था। अब ये सतहत्तर लाख रुपए तो निधि मंजूर हो चुका है, लेकिन दर्शकों आप देख रहे हैं कि वाकई में क्या यहाँ पर सोलर फेंसिंग की योजना जो है वो सोलर फेंसिंग की योजना क्रियान्वित की गई होंगी। अब आप आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पर जो योजना लागू की गई थी, कॉन्ट्रैक्टर ने केवल एक विश्वस्त सूत्रों से जानकारी मिली कि यहाँ पर केवल 20 परसेंट काम किया गया। 20 परसेंट काम करके पूरा का पूरा 100 परसेंट जो निधि मंजूर था उस निधि को हड़प किया गया, योजना का बंटाधार कर, कर दिया गया। तीन किलोमीटर की योजना है, तीन किलोमीटर की योजना में यहाँ पर सोलर फेंसिंग थी, यहाँ पर छोटे छोटे, यहाँ पर कम से कम छः फीट, छः साढ़े छः फीट के कॉलम आए रहते, छः साढ़े छः फीट के कॉलम के बाद में यहाँ पर आ, सोलर फेंसिंग, जिससे नॉर्मल करंट लगता है, जंगली जानवर गांव के अंदर एंट्री नहीं कर सकते और जंगली जानवर गांव के अंदर एंट्री नहीं करते और बड़ी सुरक्षा होती है इसके माध्यम से। लेकिन यहाँ के तत्कालीन वन परिक्षेत्र अधिकारी, यहाँ के वनरक्षक, यहाँ के राउंड ऑफिसर, इन्होंने पूरा इनके ऊपर अनदेखी की, दुर्लक्ष्य किया और इस योजना को हंड्रेड परसेंट क्रियान्वयन करने के लिए असफल रहे। उसके बाद में जब नए कर्मचारी यहाँ पर आए, नए वन परिक्षेत्र अधिकारी आए, यहाँ के आर एफ ओ अभी तत्काल वर्तमान आर एफ ओ आरती उके से हमने बात करने की कोशिश की तो उनका सीधा सीधा कहना है कि ये सोलर फेंसिंग की जो स्कीम थी ये मेरे कार्यकाल में नहीं है। अब सवाल ये पैदा होता है कि एक अधिकारी अगर अपना पद छोड़ के जाता है, ट्रांसफ़र होकर जाती है, जाता है या दूसरा अधिकारी वहाँ पर आता है, तो क्या दूसरा अधिकारी जो अपने विभाग की योजनाएं को आगे नहीं लेके जा सकते, या फिर जो योजना क्रियान्वित की गई है उस योजना, आखिर ये सरकार की संपत्ति है, सरकार की मतलब वन विभाग की संपत्ति है, जंगल की देखभाल करने का पूरा उन-, उनका अधिकार है। यहाँ पर जो योजना क्रियान्वित की जाती है उनकी देखभाल करने की, दुरुस्त करने का अधिकार उनके पास में, लाखों रुपए का उसके ऊपर निधि, निधि आता है। लेकिन इस निधि का क्रियान्वयन करते समय केवल मेरे पहले के अधिकारी ने किया, उसके बाद में मेरी जिम्मेदारी खत्म, ये सोच अगर अधिकारी की है तो क्या वो अधिकारी इस एरिया का वि-, विकास कर सकता है, डेवलपमेंट कर सकता है? ये सोचने वाला सवाल है। मैंने जब, अ, यहाँ के वन परिक्षेत्र अधिकारी कुमारी आरती उके से बात करने की कोशिश की तो उन्होंने सीधा सीधा ये, अ, कहकर टाल दिया कि ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है, वो मेरे पहले के अधिकारी की बात थी। अब मुझे बताइए कि ये वन परिक्षेत्र अधिकारी जिनके अंडर में ये पूरा एरिया आता है, अब वन विभाग के 77 लाख रुपए की योजना एक तो ठेकेदार ने पूरी योजना की नहीं होगी, या फिर योजना पूरी की गई है तो यहाँ का साहित्य, यहाँ का मटेरियल गया कहाँ? अगर चोरी हुई है तो अगर अभी तक के वन विभाग के माध्यम से इसका एफ I R नहीं भी किया गया। अगर तो 77 लाख रुपए की अगर चोरी होती है, 3 किलोमीटर परिसर के सोलर फेंसिंग की अगर चोरी होती है, मान लीजिएगा अगर चोरी होती है, तो फिर वन विभाग के तरफ से एफ I R क्यों नहीं किया गया, पुलिस शिकायत क्यों नहीं की गई है? ये भी एक सवाल पर खड़ा होता है। इसका मतलब ये है कि केवल पैसा आया, पैसा केवल योजना रिकॉर्ड पर बनी हुई है, लेकिन जमीनी हालत पर एक खंबा भी यहाँ नहीं दिख रहा, एक सोलर फेंसिंग का एक तार भी नहीं दिख रहा, ना बैटरी दिख रही है। आप देख रहे हैं कि इस तरह से केवल कुछ जगह पर, ऐसे कुछ जगह पर खंबे खड़े हैं। 17-18 की बात, 15-16 की योजना है, 15-16 के बाद में 17-18 हम 19 में काम करें, केवल एक साल भी, एक साल भी सोलर फेंसिंग की योजना यहाँ पर क्रियान्वित हुई नहीं है। 77 लाख रुपए की योजना पानी में चली गई है। हम इसके ऊपर क्या सोचें, इसके ऊपर क्या विचार करें कि सरकार का पैसा आया, सरकार का पैसा अगर गांव के लोगों के विकास के लिए था, गांव के परिसर के विकास के लिए था, लेकिन ये परिसर के विकास के लिए आया हुआ पैसा अधिकारियों ने केवल कागजात पर दिखाकर पूरा का पूरा निधि के गबन किया है, पूरा का पूरा भ्रष्टाचार किया है। ये कहने के लिए कोई संकोच नहीं है। नागपुर के कद्दावर नेता की कंपनी थी, संस्था थी, उस संस्था को इसको कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है।
पता चला कि उस संस्था के जो कुछ अधिकारी लोग थे, उन्होंने खुद ने इसका पूरा एस्टिमेट बनाकर, बिलिंग करवाकर, अधिकारियों को प्रेशर अधिकारियों के ऊपर प्रेशर डालकर सारा का सारा निधि उन्होंने हड़प कर दिया। सवाल ये आता है दोस्तों, मैं दर्शकों को बताना चाहूँगा कि जंगली जानवरों से गांव के लोगों की सुरक्षा हो जाए, जंगली जानवरों से खेती की सुरक्षा हो जाए और जंगल की चोरी नहीं हो जाए, जंगल के अंदर जो मूल्यवान सागौन है, मूल्यवान जो पेड़ है उसकी भी चोरी नहीं हो जाए, इसकी सुरक्षा करने के लिए अगर सोलर फेंसिंग की योजना यहाँ पर क्रियान्वित की गई है तो फिर क्या अधिकारियों की ये जिम्मेदारी नहीं है कि अपने साधन संपत्ति की देखभाल करें, अपने जो प्रॉपर्टी उस प्रॉपर्टी की देखभाल करें। लेकिन साकोली वन परिक्षेत्र के अडियल वन परिक्षेत्र अधिकारी आरती उके के नेतृत्व में इस योजना का बंटाधार हुआ है। उन्होंने अभी तक के इसके एफआईआर पुलिस में नहीं की है। सिर्फ मेरी जिम्मेदारी नहीं है कर कर अपने ऊपर की अपनी अपना अपना जो अडियल का रवैया है ये दर्शाने की कोशिश कर रही है। हम जिले के वरिष्ठ अधिकारियों से ये पूछना चाहेंगे कि आखिर भंडारा जिले के साकोली और लाखांदूर तालुका के लिए जो डेढ़ करोड़ रुपए की सोलर फेंसिंग स्कीम जो आई हुई है, आखिर गई कहाँ? क्या जिले के वरिष्ठ अधिकारी इसकी जांच करेंगे? डेढ़ करोड़ रुपए का जो घपला हुआ है, बिना काम करके पैसा उठाया गया, हमने आ, इसकी जांच करेंगे। हमने आ, वन विभाग के कुछ सीनियर अधिकारियों से बात करने की कोशिश की, उनका कहना है कि ये योजना तो अच्छी है लेकिन ये योजना सक्सेस नहीं है। क्यों? तो लोग चोरी करके लेके जाते हैं। अब ये भी सवाल खड़ा हो जाता है, अधिकारी का ये कहना कितना उचित है? लोग चोरी करके लेके जाते हैं, ये ये कहना अपनी जिम्मेदारियों से पर परे होना है। अधिकारियों का ये जिम्मेदारी है कि अपनी योजना को सुरक्षित रखना, <coughs> अपनी योजना को क्रियान्वित करते रहना। अगर चोरी होती है तो इस एरिया के राउंड ऑफिसर क्या कर रहे हैं, इस एरिया के बीट गार्ड कर क्या कर रहे हैं, यहाँ के वन समिति क्या कर रही है, ऐसे कई सवाल खड़े होते हैं दोस्तों। क्योंकि यहाँ केवल केवल ऑफिस में बैठ के एक कर्मचारी देखता नहीं, कई कर्मचारी ऐसे हैं जिनको तनख्वाह मिलती है इसकी देखभाल दुरुस्त करने के लिए, इसकी रक्षा करने के लिए। लेकिन केवल और केवल लोग चोरी करके लेके जाते हैं, मतलब लोगों को चोर बोलकर, लोगों को चोर कहकर यहाँ से अपने अपनी जिम्मेदारी से पल्ले झाड़ने की कोशिश वन विभाग के अधिकारी यहाँ पर कर रहे हैं। मैं एक बार और जिले के वरिष्ठ अधिकारी से ये सवाल करना चाहूँगा कि भंडारा जिले के लाखांदूर साकोली तहसील के लिए जो सोलर फेंसिंग योजना डेढ़ करोड़ रुपये की योजना आई हुई है, क्या उसकी जांच होगी?
जिन्होंने, जिस ठेकेदार ने ये काम अधूरा छोड़कर पूरा का पूरा बिल उठाया, क्या उसके ऊपर कार्रवाई होगी? या फिर संबंधित अधिकारी जो यहाँ पर कार्यरत है, जिनका, जिनकी जिम्मेदारी है, यहाँ के वन परिक्षेत्र अधिकारी या के राउंड ऑफिसर, इनके ऊपर क्या इनकी भी जांच की जाएगी? क्या इनके ऊपर भी कार्रवाई की जाएगी? ये सारे सवाल यहाँ पर खड़े होते हैं, क्योंकि सरकार का आखिर पैसा है, सरकार का पैसा मतलब आम लोगों का पैसा है, टैक्स के रूप में लोगों का पैसा यहाँ पर जाता है, वो लोगों का पैसा आखिर है, लोगों का पैसा लोगों के काम के लिए आना चाहिए, लोगों के विकास के लिए होना चाहिए। लेकिन केवल कागजात पर योजना अगर बनती होंगी और कागजात पर योजना दिखाकर लाखों करोड़ रुपए का अगर गबन ये अधिकारी करते होंगे तो निश्चित रूप से इन अधिकारियों के ऊपर कार्रवाई होना चाहिए। क्या जिले के फॉरेस्ट विभाग के सीनियर ऑफिसर इसकी बारे, इसके बारे में जांच करेंगे? क्या इस बड़े पैमाने पर हुए घोटाले की जांच करके दोषी अधि-, अधिकारियों के ऊपर कार्रवाई करेंगे? ये सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर खड़ा होता है। लोगों की अपेक्षा है कि कार्रवाई होना चाहिए। हम दर्शकों को आश्वस्त करना चाहते हैं कि जब तक ये सोलर फेंसिंग योजना के माध्यम से जो गबन किया हुआ, अ, निधि है उसके बारे में जांच नहीं होती, हमारा MNS NEWS लगातार इसकी पड़ताल करते रहेगा, लगातार इसके बारे में जांच करते रहेगा। मैं Nishad Lanjewar, MNS NEWS, Bhandara.
MNS NEWS LIVE की खबरें देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से MNS Hindi ऐप download कीजिए और इस channel को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए। धन्यवाद।